अब अगर मैं इस फिगर में देखूं तो हमें गिवन है A, B, C, D के पार्लल है और F, E, C, D के पर्पेंडिकुलर है हमें वेल्यों निकालनी है एंगल A, G, E की सबसे पहले तो मैं देखूं तो मुझे ये एंगल G, E, D, 126 जिवगरी गिवन है और A, B, C, D के पार्लल है तो G, E एक ट्रांसफर्सल है एंगल A, G, E and एंगल G, E, D ये alternate interior angles फॉर्म कर रहे हैं तो ये दोनों angles तो equal हो जाएंगे एंगल A, G, E is equal to angle G, E, D therefore angle A, G, E की कितनी value आ गई 126 जिगरी उसके बाद हमें किसकी value निकालने के लिए बोले गई है angle G, E, F angle G, E, F मतलब ये वाला angle हमें निकालना है अब मुझे angle G, E, D तो 126 जिगरी गिवन है angle G, E, D is equal to 126 जिगरी angle G, E, D को मैं angle G, E, F plus angle F, E, D लिख सकती हूँ angle G, E, F plus angle F, E, D is equal to 126 जिगरी अब angle F, E, D तो 90 जिगरी है क्योंकि F, E, C, D के perpendicular है तो अब मैं यहाँ पर ऐसे लिख दूँगी इसे angle G, E, F plus 90 जिगरी is equal to 126 जिगरी angle G, E, F की value निकालने के लिए 90 जिगरी राइट एंड साइट चला जाएगा 126 जिगरी माइनस 90 जिगरी माइनस करके क्या आएगा मेरे पास value 36 जिगरी इसके बाद देखो हमें क्या कह रखा है निकालने के लिए angle F, G, E मतलब कौन सा angle? angle F, G, E ये वाला angle है अब A, B एक straight line है और G, E, एक ray है जो A, B को intersect कर रहा है G पर तो angle A, G, E plus angle F, G, E equals to 180 जिगरी होगा क्योंकि ये linear pair form कर रहा है क्या आएगा यहाँ पर? angle A, G, E plus angle F, G, E is equal to 180 जिगरी क्योंकि ये linear pair है angle A, G, E देखो हमने अभी निकाला था उपर 126 जिगरी plus angle F, G, E is equal to 180 जिगरी तो अब इसकी value निकालने के लिए 126 जिगरी right hand side जाके negative हो जाएगा angle F, G, E is equal to 180 जिगरी minus 126 जिगरी तो कितना आएगा मेरे पास? 54 जिगरी अब देखो हमें क्या-क्या निकालना था question में क्या-क्या निकालने को बोला था angle A, G, E angle A, G, E हमने निकाला है 126 जिगरी इसके बाद बोला था angle G, E, F निकालने के लिए हमने angle G, E, F निकाला है 36 जिगरी इसके बाद बोला था F, G, E निकालने के लिए और हमने F, G, E कितना निकाला है 54 जिगरी